नमस्कार दोस्तों, मैं हूं शिवकांत। दोस्तों, अगर आप जीबी व्हाट्सएप यूज़ करते हो तो आपके फ़ोन में आपको ये तीन सेटिंग ज़रूर कर लेनी चाहिए, अन्यथा आपका फ़ोन को बहुत ही बड़ा खतरा हो सकता है। तो चलिए देख लेते हैं कौन कौन सी सेटिंग है और कैसे इसको अनेबल करनी है। तो यहाँ पर आप अपनी जीबी व्हाट्सएप ओपन कर लोगे। फर्स्ट सेटिंग के लिए यहाँ पर आपको थ्री डॉट पे आ जाना है और यहाँ आपको सेटिंग पे क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आपको अकाउंट पे आ जाना है और यहाँ से आपको प्राइवेसी पे क्लिक कर लेना है। अब यहाँ आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना और यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट लॉक पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको लॉक को अनेबल कर देना है। फिर यहाँ पर आपको फिंगरप्रिंट सेट कर लेना है जिससे कि दूसरा कोई इसका मिसयूज ना कर सके। अब यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, immediately, after one minute and after thirty minute. अब जितनी देर में अपने व्हाट्सएप को लॉक करना चाहते हो यहाँ पर आप टाइम सेट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर इमीडिएटली पे रहने देता हूँ। अब बात कर लेते हैं हम दूसरी सेटिंग की। तो दूसरी सेटिंग के लिए यहाँ पर आपको सिक्योरिटी पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको show security notification on the this device पे क्लिक करना है और यहाँ से इसे अनेबल कर देना है, जिससे कि आपका टेक्स्ट मैसेज, आपको ऑडियो वीडियो, आपका फोटो वीडियोज़, लोकेशन, स्टेटस वगैरह बहुत ही सेफ हो जाता है, कोई भी इसका मिसयूज नहीं कर पाएगा। तो अब बात कर लेते हैं हम तीसरी और लास्ट सेटिंग की। तो यहाँ पर आपको टू स्टेप वेरिफिकेशन पे क्लिक करना है और यहाँ आपको अनेबल पे क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको सिक्स डिजिट कोई भी पासवर्ड सेट कर लेना है जो कि आप ही को पता हो, किसी दूसरे को पता ना हो। तो यहाँ पर मैं कोई भी पासवर्ड डाल लेता हूँ। फिर आपको कंफर्म कर लेना है। अब यहाँ पर अगर आप अपनी ईमेल आईडी डालना चाहो तो डाल सकते हो, जिससे कि अगर आप व्हाट्सएप के पासवर्ड भूल जाते हो तो आप रिकवर कर सको। तो यहाँ पर मैं ईमेल आईडी नहीं डालने वाला हूँ तो मैं यहाँ पे स्किप कर लेता हूँ। ओके कर लेना है। फिर आपको यहाँ से डन कर लेना है। अब आपकी जीबी व्हाट्सएप बिल्कुल सुरक्षित है, कोई भी आपकी जीबी व्हाट्सएप को हैक नहीं कर सकता, कोई भी आपका डाटा चोरी नहीं कर सकता। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपनी जीबी व्हाट्सएप में तीनों सेटिंगों को अनेबल करके अपने व्हाट्सएप को सिक्योर कर सकते हो। I hope video आपको पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और भी अगर आपको किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम है मोबाइल संबंधित तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हो। धन्यवाद दोस्तों, thank you.